प्रेवरियों तो कैसे हैं आप सब फाइनली डेली उनिवर्सिटी ने अपना फेस टू का स्केडियूल रिलीज कर दिया है जी हाँ डेली उनिवर्सिटी का फेस टू आज से स्टार्ट होने जा रहा है जिसके लिए हमें ओफिशल नोटिफिकेशन मिल चुकी है जिसमें commencement of phase 2 will be started by Monday July 17 तो आज से आप लोगों का जो है phase 2 स्टार्ट हो जाएगा जिसके अंदर आप अपने college प्लस combination का selection करेंगे और अपनी preferences को set करेंगे अपने requirement के according जैसे कि मैंने detail वीडियो बनाया था इससे पहले कि किस तरीके से आप लोगों की stimulated rank list बनती है और उसको आपको percentile score से कैसी stimulated rank list बनाके उसके basis पे college अलोट करे जाते हैं तो वो वीडियो भी आप जरूर देख लेना उसका link पी मैं आप नीचे comment section में दे दूँगा और बागी आप लोगों की बात combination select करने की तो आपको maximum number of colleges और combination select करने है phase 2 के अंदर और ये आज शाम को 5 बजे start होगा और चलने वाला है phase 2 आप लोगों का 24th of July तक याने की एक हफता आप लोगों को दिये जा रहा है अपने application form fill करने के लिए भी और साथ में choice filling करने के लिए और deadline रहेगी आप लोगों की Thursday 27th of July तक आप लोगों की जो है choice filling complete हो जाएगी preferences की लेकिन आप लोगों को जो phase 2 है समझे इस चीज को कि phase 2 जो है 5 बजे मंडे को बंद हो जाएगा लेकिन उसके बाद जो preferences है यानि कि आप further registration नहीं कर पाएंगे phase 2 के अंदर जाने की लिए तो वो चीज बंद हो जाएगी और अपनी जो choices हैं आप लोग कर सकते हैं preferences submit कर सकते हैं by the 27 जुलाज तक आप लोगों की जो है choices auto log कर दी जाएगी अब बात कर लेते हैं correction window के बारे में important बात तो correction window has also been provided for candidates who have completed phase 1 and wish to edit modify certain यानि की जो student नह registration कर रहे हैं उसके साथ साथ में phase 1 वाले students को भी यहाँ पर मौका दिया जा रहा है अपनी correction करने का जिसके अंदर आप लोग अपनी OBC, non-criminal, EWS, SC, ST, Minority, PW, BD category के student यहाँ पर अपनी जो है correction window के दर correction कर सकते हैं आज की डेट मगर आपने phase 1 का registration कर दिया था तो भी आप लोगों के पास यहाँ पर time period होगा correction करने का तो प्लस combination select करने का option आज से open हो जाएगा तो जैसी open होगा मैं आप लोगों के tutorial भी करके दिखाऊं कि how to fill choices for your CSAS portal बाकी मिलते हैं फिर next video के अंदर बाबाई take care thank you so much